हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा सिर्फ दो कप मिल्क पाउडर से एक किलो बर्फी घर पर कैसे बनाएं। एकदम परफेक्ट रेसिपी बताने वाला हूं। अगर आप सीखना चाहते हैं ना, वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, पूरे स्टेप को फॉलो करना है और इस तरह से आप बर्फी घर पर बना पाएंगे। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें मिल्क पाउडर चाहिए होगा, तो दो कप आपने मिल्क पाउडर लेना है। वेट इसका लगभग दो सौ पचास ग्राम है। आप किसी भी कंपनी का मिल्क पाउडर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपने मिल्क पाउडर को ना बाउल में देखिए इस तरह से फैला देना है। इसके साथ में हमें desi ghee चाहिए होगा। जो मार्केट में बर्फ़ी मिलती है ना, ज़्यादातर उसमें डालडा घी का यूज़ किया जाता है, बट आप इसको शुद्ध desi ghee में घर पर बना सकते हैं। तो घी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं मिल्क पाउडर के साथ में और थोड़ा थोड़ा करके आपने घी डालना है, एक बार में नहीं डालना है। जैसे हम समोसे का डो लगाते हैं ना, वैसे आपने मिल्क पाउडर को ना घी के साथ मिक्स करके इकट्ठा करना है, बाइंड करना है। और क्या देखिए जो बचा हुआ घी था वो भी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। तो घी का जो वेट है वो एक सौ पचास ग्राम है और जो मिल्क पाउडर था दो सौ पचास ग्राम यूज़ किए यहाँ पे मैंने। फिर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से आपने इसको मसल मसल के मिक्स करना है। कितना टाइम लगेगा, डेढ़ से दो मिनट में आपका जो मिल्क पाउडर है घी के साथ अच्छी तरह से बाइंड हो जाएगा। देखिए इस तरह से। अब इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने चाशनी बनानी है। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें दो कप शुगर ऐड करेंगे। अगर आपने दो कप मिल्क पाउडर लिया होगा ना, दो ही कप आपने इसमें शुगर ऐड करनी है। पानी कितना डालना है, एक कप आप इसमें पानी डाल दीजिए। तो पानी का यूज़ आपने कम करना है, नहीं तो आपको चाशनी को ज़्यादा देर पकाना पड़ेगा। गैस की फ्लेम चालू कर देंगे और चाशनी में आपने पलटा तब तक चलाते रहना है जब तक शुगर जो अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। अगर आप कंटिन्यू पलटा नहीं चलाएंगे, कई बार चीनी जो है ना कढ़ाई के नीचे चिपक जाती है। इसके बाद आपने चाशनी को कम से कम दस मिनट तक पकने देना है मीडियम फ्लेम में। साथ में हम इसमें थोड़े से फ्लेवर ऐड करेंगे। थोड़ा सा आपने इसमें इलायची पाउडर डालना है। इसके साथ में थोड़ा सा इसमें keabra water डालेंगे। इन दोनों से एक बर्फ़ी में अच्छा फ्लेवर आता है। और अगर आपके पास keabra water ना हो, आप इसको स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे चाशनी को पकाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब पता कैसे चलेगा हमारी जो चाशनी है वो प्रॉपर बन के तैयार हो चुकी है, वो भी दिखाता हूँ। कि देखिए पलटे के ऊपर आपने थोड़ी सी चाशनी लेनी है। इसके इसको थोड़ा सा ठंडा होने देने, जैसे थोड़ी ठंडी हो जाएगी ना, हाथ से लगाइए। इस तरह से आपने तार चेक करनी है। इसमें जो वो तार बनती है, बट ये देखिए अभी वो तार नहीं बन रही है, तो इसका मतलब हमारी चाशनी नहीं बनी है। तो यहाँ पर मुझे चाशनी को पकाते हुए दस मिनट हो चुके हैं। एक बार फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसी तरह से आपने फिर से चाशनी लेनी है पलटे के ऊपर। और अब आपको दिखाता हूँ, देखिए थोड़ा ठंडा कर लीजिए, नहीं तो चाशनी हाथ से चिपक जाती है। चाहे थोड़ी ठंडी हो जाएगी, इस तरह से चेक करना है। देखिए अब दिखाता हूँ तार, ये देखिए थोड़ी मोटी सी तार बन रही है ना, तो ऐसी तार आपने बना के तैयार करनी है। अगर आप इस तरह की परफेक्ट चाशनी बना के तैयार करेंगे, आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। और यहाँ पर मैंने एक ट्रे ली है, इस ट्रे में हम बर्फ़ी को सेट करेंगे, बर्फ़ी को जमाएंगे। इसके ऊपर बटर पेपर लगा देते हैं। बटर पेपर ना हो आप इसके का desi ghee लगा सकते हैं ट्रे के नीचे, इससे बर्फ़ी ट्रे से नहीं चिपकती है। थोड़े से ड्राई नट्स डाल देते हैं ऊपर से। यहाँ मैं पिस्ता का यूज़ कर रहा हूँ, बादाम भी डाल सकते हैं इसके ऊपर।
और अगर आपके पास ट्रे ना हो, आप थाली में भी बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं। और ये देखिए चाशनी भी तैयार थी, गैस की फ्लेम मैंने एकदम लो कर दी है। और इसके बाद जो मैंने Milk Powder रखा था मिक्स करके वो डाल देना है सारे का सारा। और गैस की फ्लेम आपने एकदम लो ही रखनी है। अच्छी तरह से Milk Powder को चाशनी के साथ मिक्स कर लेना है और कंटिन्यू आपने पलटा यहाँ पे चलाते रहना है ताकि Milk Powder के जो लम्स हैं वो ना बने और Milk Powder जो है वो कढ़ाई के नीचे ना चिपके। अगर कढ़ाई के नीचे Milk Powder थोड़ा भी चिपक गया ना, इसका कलर वाइट नहीं रहेगा, चेंज हो जाता है। और कम से कम चार से पाँच मिनट तक आपने Milk Powder को चाशनी के साथ पका लेना है। जैसे Milk Powder चाशनी के साथ अच्छी तरह से पक जाएगा, गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और इसको ना थोड़ा ठंडा होने देना है और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है क्योंकि कढ़ाई गर्म रहेगी। अगर आप पलटा चलाना छोड़ देंगे ना तो कढ़ाई की हीट से आपकी बर्फ़ी ना जल सकती है। तो इस तरह से आप बर्फ़ी को थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद आपने इसको ट्रे के अंदर डाल देना है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा ठंडा करके बर्फ़ी को डालेंगे, आपकी बर्फ़ी ना दो से तीन घंटे के अंदर ही सेट हो जाएगी। और एक बात, बर्फ़ी का जो मिक्सचर है आपने बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, थोड़ा गर्म होना चाहिए। और ये देखिए ट्रे के अंदर मैंने बर्फ़ी का मिक्सचर डाल दिया है। अब इसके बाद आपने इसको कितने घंटे के लिए छोड़ना है, दो से तीन घंटे तक आप इसको किसी ठंडी जगह में रख दीजिए, फ्रिज में नहीं रखना है, बाहर ही रखना है। दो से तीन घंटे में आपकी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं बर्फ़ी को सेट होते हुए और हमारी जो बर्फ़ी अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। अब इसके बाद आपने बर्फ़ी को ट्रे से निकाल लेना है। तो आपने बटर पेपर लगाया होगा तो आप इसको ईजिली बटर पेपर के साथ निकाल सकते हैं। बटर पेपर नहीं लगाया होगा, ट्रे को पलटी मारिए, आसानी से निकल जाएगी। और एक पीस मैंने पहले ही काट दिया था। इसके बाद आपने इसके छोटे छोटे पीसेस कर देने हैं। तो इस बर्फ़ी को परफेक्ट बनाने के लिए आपको ना परफेक्ट चाशनी बनानी होगी, तभी आपकी बर्फ़ी इस तरह से सेट बन पाएगी। अगर आपने चाशनी बनाने में गलती कर दी तो आप इस तरह की बर्फ़ी नहीं बना पाएंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि आप कोई गलती करें। तो आपने ना डबल तार वाली मोटी चाशनी बना के तैयार करनी है। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त पीसेस कट रहे हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.